नमस्कार, ThePrint में आपका स्वागत है। मैं अपूर्वा मंधानी, मेरे साथ है हमारे पॉलिटिकल एडिटर डीके सिंह और हम दोनों आपके सामने हमारा ये साप्ताहिक शो HeadlinesKePeechay डीके के साथ का एक नया एपिसोड लेकर हाजिर है। इस शो पर आप, जैसे कि आप जानते हैं, हम देश और दुनिया से जुड़ी कई सारी खबरों पर चर्चा करते हैं, आपके सवालों पर चर्चा करते हैं। तो चलिए आज के शो की शुरुआत की जाए डीके। सबसे पहला सवाल आ रहा है सागर अग्रवाल का, हमारे सब्सक्राइबर हैं, पूछ रहे हैं, बोल रहे हैं मुझे नहीं लगता कि अजित पवार बहुत लंबे समय तक महायुति में रहेंगे क्योंकि वे महाराष्ट्र के CM बनना चाहते हैं। लॉन्ग रन में उनके लिए कांग्रेस गठबंधन में वापस जाना और वहां CM उम्मीदवार बनना समझ में आता है। इस पर आपकी क्या सोच है?
देखिए, कांग्रेस गठबंधन कितना मजबूत रहेगी, लॉन्ग रन में नहीं रहेगी, अजित पवार क्या करेंगे अभी से कहना मुश्किल है।
जी।
लेकिन अभी जो इमीडिएट उनका ऑब्जेक्टिव जो होगा कि अपने कंसोलिडेट करें महायुति अपना पोजीशन, बहुत जल्दी छोड़ने के उसमें नहीं होंगे। उनका पहला भी होगा कि जो उनके शरद पवार के साथ जो NCP का धारा बचा हुआ है वो चाहेंगे पहले उसको ये, ये करें, अपने साथ ले लें और उसके बाद फिर उनकी नज़र होगी कांग्रेस के वोट बैंक पर।
जी।
देखिए, कांग्रेस भी काफ़ी कमज़ोर हो गई है, शरद पवार की पार्टी कमज़ोर हो गई है, तो ये चाहेंगे पहले ये जो एक वोट बैंक है अपोजिशन का वो अपने पास ले आए और फिर आए का देखें कितना एक्सपेंड करें। तो अभी मेरे ख्याल से उनके दिमाग में वो कहीं भी नहीं होगा कि हमें अभी अभी से जाके क्या क्या करना है। अभी उनसे मैं एक दो दिन पहले मिला था, प्रफुल्ल पटेल जी के यहाँ उनका एक लंच था, तो वही वही कह रहे हैं कि पहले तो अब देख लो कि हम छठी बार हम डिप्टी CM बनने जा रहे हैं, आएगा देखते हैं। हाँ, उनका बेटा है पार्थ, उनसे ऐसे बातचीत हो रही थी तो वो जैसे कह रहे थे कि उनको एक्सपेंशन का प्लान है, महाराष्ट्र के बाहर हम कहाँ कहाँ एक्सपेंड कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, जी।
अब इतने अच्छे रिजल्ट के बाद है काफ़ी इंथुजियाज्म है कि काफ़ी एक्सपेंड करेंगे। तो देखिए अभी मतलब अभी समय है, अभी मेरे ख्याल से कब छोड़ने छोड़ेंगे या नहीं छोड़ना महायुति उनके दिमाग में अभी कहीं नहीं है वो।
जी, अगले कुछ सवाल भी डीके महाराष्ट्र से जुड़े हुए हैं। अ, रोहन नवलकर हमारे मेंबर बोल रहे हैं, महाराष्ट्र चुनाव में हार के बाद क्या NCP (SP) का कांग्रेस के साथ मर्ज होंगे वो? शरद पवार लोकसभा चुनाव के बाद से ही इस बात का संकेत दे रहे हैं। और उद्धव सेना का भविष्य क्या है, क्या वे एमवीए के साथ रहेगी या अलग हो जाएगी? इसी के साथ एक सवाल लूंगी, कार्तिक पराशर हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं NCP शरद पवार का भविष्य क्या है? जहां तक शिवसेना यूबीटी का सवाल है, वहां अभी भी बीएमसी चुनाव होने बाकी हैं, अगर वे हार गए तो उन्हें और पीछे ढकेल सकता है।
देखिए, पहले वो शरद पवार के NCP का मर्जर की भी उस पर बात करें।
हम्म।
अब शरद पवार क्या सोच रहे हैं, क्या प्लान है, किसी को नहीं पता होता। जैसे अजित पवार का ही को उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि वो उनके क्या दिमाग में चल रहा है, क्या करेंगे, वो तो अपनी वाइफ को भी नहीं बताते।
हम्म।
तो कहना बहुत मुश्किल है उनके दिमाग में क्या चल रहा है। लेकिन उसके पहले थोड़े से हिंट दिया था उन्होंने पहले, जब उन्होंने कहा था कि रीजनल पार्टीज़ को कांग्रेस के साथ मतलब क्लोजली काम करना पड़ेगा, कुछ शायद मर्ज भी कर सकते हैं।
हम्म।
और उसमें जो हम लोगों को कहा गया था कि लोकसभा चुनाव के पहले एक शरद पवार की पार्टी में एक डिस्कशन चला था मर्जर को लेके, लेकिन फिर कुछ लोग अपोज भी कर रहे थे, जैसे ठीक है, फिर हुआ चलो लोकसभा के बाद देखते हैं, फिर हुआ अच्छा असेंबली इलेक्शन के बाद देखते हैं।
जी।
तो चर्चा शुरू हो चुकी है। अब अब इसमें यह है कि देखिए अब अजित पवार इतना स्ट्रांगली निकल के आए हैं, वो पूरी पार्टी को जानते हैं। उनका तो सबसे पहले जैसे हुआ कि उस दूसरी पार्टी को हम पूरा खत्म कर दे, सबको अपने साथ लें। हम ओरिजिनल तो NCP का सिंबल है ही, बाकी बचा हुआ जो पार्टी है शरद पवार के साथ उसको भी हम ले आए। टफ है शरद पवार के लिए, बड़ा चैलेंज है। देखिए उनका भी एज अब 84 का हो रहा है, एज उनके साइड में नहीं है।
जी।
क्या वो फाइट कर पाएंगे, कितना दिन तक? सुप्रिया सुले हैं, बहुत ब्राइट लीडर है वो, मतलब आउटस्पोकन, ब्राइट, एनर्जेटिक, सब कुछ है, लेकिन क्या वो उनमें है कि अजित पवार से टेक ऑन कर सकते हैं वो? अब I am not sure. तो उसमें NCP शरद पवार को ये एक्चुअली सूट करेगा कि कांग्रेस के साथ मर्ज करके, because देखिए अब महाराष्ट्र में अगर उनको अगर अपनी बेटी का भविष्य देख रहे हैं तो महाराष्ट्र में भी चलिए अगले पाँच साल आपको नहीं भी दिखेगा फिर, और कांग्रेस बड़ी पार्टी के साथ आप जाएंगे तो फिर एक नेशनल भी आप चेहरा बन के आप बाद में उभर सकते हैं, प्लस ज़्यादा आप सिक्योरिटी होगी।
हम्म।
और NCP शरद पवार और कांग्रेस के मर्ज करने में ऐसा कुछ कोई आइडियोलॉजिकल का ऐसा कुछ तो डिवाइड है नहीं, वो आराम से कर सकता है।
जी।
तो करने वो कर सकते हैं, लेकिन अब वो जिस पार्टी को उन्होंने आज से करीब 25 साल पहले बनाया उसको फिर से वापस विलय करने का कांग्रेस में और वो इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी ख़त्म करने का अगर उनके दिमाग में चल रहा है तो वो भी उसका टाइमिंग सोचेंगे कब होगा, और टाइमिंग के अलावा वो देखेंगे कैसा माहौल चल रहा है।
जी, जी।
तो इमीडिएटली इस पर कहना मुश्किल है। दूसरा जो आपने कहा वो शिवसेना यूबीटी का, अब देखिए उनकी ही बहुत बड़ी स्थिति है, लेकिन ये जो होगा आपका ये बीएमसी इलेक्शन की बात करें, अभी कॉर्पोरेशन के सारे इलेक्शंस होने वाले हैं महाराष्ट्र में, सब होंगे।
जी।
अब मुंबई में यूबीटी ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है असेंबली में, तो बाकी रीजन्स इधर कोंकण में सब खत्म हो गए। ये बॉम्बे में अभी उन्होंने दिखा दिया कि उनका प्रेजेंस अभी है। अगर बॉम्बे में उनका प्रेजेंस है तो बीएमसी इलेक्शन काफ़ी बहुत क्रूशियल होगा वो, क्योंकि वहाँ भी अब बीएमसी छोटे मोटे तो है नहीं, मतलब हज़ारों करोड़ का बजट होता है, और अगर बीएमसी में फिर से जीत जाते हैं तो फिर यूबीटी सर्वाइव कर जाएगी।
हम्म। जी।
वो बहुत क्रूशियल होगा, उस, उसको पहले देखते हैं, फिर हम उद्धव ठाकरे की शिवसेना के भविष्य की बात करेंगे। अभी बहुत लो है, डाउन एंड आउट कह सकते हैं उनको, लेकिन बॉम्बे का जो उनका परफॉर्मेंस है, मुंबई का सॉरी, वो उसको देखते हुए अभी से राइट ऑफ उनको नहीं करना चाहिए, क्योंकि वही कहे जब म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के इलेक्शंस होंगे तो उसमें देखते हैं फिर क्या परफॉर्मेंस है।
हम्म। जी। देखिए अगला सवाल रोहन का आ रहा है, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं क्या महाराष्ट्र चुनाव के दौरान ओवर कॉन्फिडेंस के लिए केवल कांग्रेस को दोषी ठहराना उचित होगा? ऐसा लगता है कि उद्धव सेना और NCP SP दोनों ही अपनी जीत को लेकर बेहद आश्वस्त थे। वे ये एक बात होती अगर कांग्रेस खराब प्रदर्शन करती और एमवीए चुनाव हार जाती, लेकिन तीनों पार्टियों का प्रदर्शन खराब रहा।
सही कह रहे हैं वो, मतलब ओवर कॉन्फिडेंस था तीनों में, लेकिन उसमें है कि कांग्रेस ने छोड़ दिया बीच में लोकसभा इलेक्शन के बाद।
हम्म।
उनका जैसे एक महीने पहले से हम लोग यहाँ रिपोर्ट कर रहे थे कि उनका अपना जो इंटरनल सर्वे हुआ था उस समय करीब एक डेढ़ महीने पहले ही चुनाव के उनको आ गया था करीब महायुति हमसे नाइन परसेंटेज पॉइंट आगे चल रही है। और शायद हम इस, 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 इसी में HeadlinesKePeechay वाली एक एपिसोड में मैंने कहा था कि, कि इनका अपना जो फीडबैक आ रहा है वो उल्टा आ रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन जब फीडबैक आने के बाद देखिए इनमें और BJP में क्या अंतर है। अगर BJP को भी जैसे हरियाणा में BJP का एक डेढ़ महीना पहले तक BJP हरियाणा में बस तीस सीट मान के चल रही थी मैक्सिमम, उन्होंने भी छोड़ दिया था, लेकिन वो सॉरी उन्होंने छोड़ा नहीं, मतलब जब वो आया तो उसके बाद डबल डाउन करना होता है ना, मतलब इतना कैंपेन स्ट्रेटजी, मतलब जितना कुछ कर सकते थे हरियाणा में उन्होंने किया और ऑलमोस्ट हारी हुई बाजी फिर पलट दी।
हम्म।
इनके साथ जब हरियाणा में है कि उल्टा चल रहा है, हमारा इतना नाइन परसेंटेज पॉइंट से आगे चल रहे हैं महायुति हमसे, इन्होंने बस छोड़ दिया।
हम्म।
मतलब सीट शेयरिंग नेगोशिएशन में भी आप देखेंगे तो अब जैसे नाना पटोले को भेजा, बाला साहब थोराट को भेजा, ये लोग उस वो कद के नेता नहीं है जो है शरद पवार उतने उतने बड़े नेता, Uddhav Thackeray strong former CM, उनके साथ आप रिलेटिवली लाइट वेट को नेगोशिएशन के लिए भेज रहे हो। हाई कमांड बॉदर ही नहीं कर रहा, बिकॉज हाई कमांड ने मान के चल दिया कि हारी रहे तो जो कर दो, जो सीट मिल जाए चल जाए, चलने दो। Rahul Gandhi की आप रैली काउंट करेंगे तो छः से आठ रैली आपको वहाँ मिलेगी हो महाराष्ट्र में। आप सौ प्लस सीट पे लड़ रहे हो और छः आठ रैली आप जाए कर रहे हो, मतलब कहाँ सीरियसनेस है। तो पहले भी हमने बात की, पूरा in the middle of election आप वायनाड में तीन दिन जाके बैठ जाते हो, जो जीती हुई सीट एनीवे थे, सीरियसनेस नहीं था इसमें। आ, कह सकते हैं शिवसेना के साथ उद्धव ठाकरे के साथ, शिवसेना उद्धव ठाकरे के साथ हेल्थ का प्रॉब्लम था, बहुत ज़्यादा इंटेंस इंटेंसिवली कैंपेन नहीं कर सकते थे।
हम्म।
एक तो वो हेल्थ का भी था, दूसरा भी वो ड्राइव उन्होंने नहीं दिखाया, वो भी कॉम्प्लेसेंट हो गए थे। शरद पवार के बारे में हम ये नहीं कह सकते बिकॉज वहाँ वो पूरी तरह से लगे हुए, दिन रात किया हुआ था उन्होंने, कॉन्फिडेंस था लेकिन कॉन्फिडेंस में बैठ नहीं गए थे, वो काम कर रहे थे, तो उनके लिए एक अप्रत्याशित रिजल्ट हुआ है।
हम्म, जी।
लेकिन ओवर ये ऑल जो ये कह रहे हैं कि ओवर कॉन्फिडेंस एमवीए के लिए, वो भी उनका महंगा पड़ा है।
हम्म। जी देखिए, अगले दो सवाल आपके आर्टिकल से जुड़े हुए। पहला सवाल मेघा मेहता का है, बोल रहे हैं कि रिसेंटली आपने कहा था कि Rahul Gandhi को अब प्रियंका गांधी के हाथ में कांग्रेस की कमान दे देनी चाहिए, लेकिन हमने देखा कि प्रियंका गांधी भी कुछ स्टेट इलेक्शंस में कांग्रेस की लीड कैंपेनर रही है, जिसके एग्जाम्पल हैं यूपी 2022 इलेक्शंस, जहां कांग्रेस की सिर्फ दो सीट आई थी और उन्होंने वहां फीमेल वोटर्स पर ज़्यादा फोकस किया था। क्या आप प्रियंका गांधी को इंदिरा 2.0 की जगह राहुल 2.0 बनते देख सकते हैं? इस पर आपके क्या विचार हैं?
देखिए, ये तो मैं किसी को डिसमिस नहीं करूंगा, बहुत ही ओपिनियनेटेड हो जाएगा तो वो मैं नहीं कहूँगा। लेकिन अब इन्होंने मेरी बात की, मैंने प्रियंका गांधी की क्यों बात की, मैं आर्ग्यू जो कर रहा था उस आर्टिकल में कि Rahul Gandhi as a face अब नहीं चलेगा, कांग्रेस कहीं से भी निकल के नहीं आएगी।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, अब जैसे उसमें कई मैंने कमेंट्स भी पढ़े हमारे व्यूअर्स का, वो जो कह रहे थे कि आप नॉन गांधी की तरफ क्यों नहीं देखते। ऑफ कोर्स कांग्रेस के लिए बहुत बढ़िया अगर नॉन गांधी फेस बन जाए तो कांग्रेस के लिए बहुत बढ़िया होगा, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखिए तो वो नहीं होने वाला है।
हम्म। जी।
तो मान के चल लीजिए तो वो नहीं अलाउ करेंगे नॉन गांधी को। जब उन्हीं को रहना है तो अब चेंज भी चाहिए ही, उन्हीं को रहना है तो एकमात्र ऑप्शन है के पास प्रियंका गांधी बचती है।
आपने देखा नहीं, यूपी चुनाव की बात करें कि देखिए यूपी में जब वो भेजे गए थे जनरल सेक्रेटरी बना तो तीन महीने पहले, चार महीने पहले उनके इलेक्शन के पहले भेजा गया था, उनको टाइम ही नहीं था। बहुत दिनों तक उन्होंने विचार विमर्श किया लोगों से, क्या सही है क्या गलत है, मतलब कुछ नए कैंडिडेट्स, काफ़ी वुमेन कैंडिडेट्स लेके, लेकिन काम किया नहीं, मतलब समय भी नहीं था। लेकिन उसके बाद जो अनफॉर्चुनेट पार्ट कांग्रेस के लिए था कि उसके बाद फिर प्रियंका ने उस इलेक्शन के बाद फिर छोड़ ही दिया यूपी, मतलब हारने के बाद ठीक है उससे मतलब नहीं है, अब छोड़ के मतलब फिर आकर दिल्ली में आप बैठ गए, भूल गए यूपी वाला सारा कुछ।
हम्म।
अभी भी आप जनरल सेक्रेटरी हैं लेकिन किसी भी स्टेट का चार्ज नहीं है। बट खैर चलिए हम माइक्रो में नहीं जा रहे, ये कहना जब कांग्रेस को गांधी फैमिली की तरफ से कोई चेहरा बनना है तो Rahul Gandhi अब मेरे ख्याल से चौथी बार चुनाव नहीं, उनको कोई एक्सेप्ट नहीं करेगी पब्लिक अब।
जी।
मतलब तीन चुनाव में रिजेक्ट किया, अब चौथे चुनाव में आप बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक होने चाहिए, आपको सोचेगा कि फिर से कोई मिराकल होगा, मिराकल करके कुछ आ जाए तो दूसरी बात है। चेहरा चेंज करना है, नॉन गांधी आएगा नहीं, आप आने नहीं दोगे, वो भी रियलिटी है। तो फिर गांधी में एक प्रियंका वाड्रा बचा। मैं उस कॉन्टेक्स्ट में कह रहा था कि उनके कुछ कुछ एडवांटेजेस हो सकते हैं, लेकिन ये कहना कि प्रियंका ही पार्टी पूरा रिवाइव कर देगी ये बहुत जल्दी होगा कहना। अभी तो देखते हैं क्या होता है।
जी।
अब इंदिरा 2.0 या Rahul Gandhi 2.0 सही क्वेश्चन है, अब देखते हैं, आप भी देखिए हम भी देखते हैं क्या होता है।
जी, डीके का ये आर्टिकल जिसकी हम बात कर रहे हैं उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो वो भी आप जाके ज़रूर पढ़ें। देखिए अगला सवाल नवनीत रिंगानिया का आ रहा है, बोल रहे हैं आपने Rahul Gandhi के बाद प्रियंका वाड्रा, प्रियंका गांधी वाड्रा को फेस बनाने का सजेशन दिया कांग्रेस पार्टी के रिवाइवल के लिए। पहली बात तो आ, ये है कि क्या फेस, आ, क्या अच्छे फेस से काम हो जाएगा? अगर इंडी के दूसरे पार्टी से फेस चुनना हो तो क्या कोई कंसेंसस कैंडिडेट है दूसरी पार्टी से? पूछ रहे हैं क्या केजरीवाल वो चेहरा बन सकते हैं? अगर इश्यूज़ की बात करें तो ऐसे कौन से इश्यूज़ हैं जो नेशन वाइड जनता की नब्ज पक, पकड़े किसी पॉजिटिव एजेंडा के साथ? क्या कास्ट सेंसस एक अच्छा काउंटर हो सकता है इलेक्टोरली और मॉरली? देखिए इसी के साथ आ, संकल्प हमारे जो मेंबर हैं उनका भी सवाल ले लेती हूँ। बोल रहे हैं इस वीक आपका एपिसोड और एसजी का सीटीसी देखा। आमतौर पर किसी भी कॉरपोरेट ओवरहॉल में सीईओ और पूरी टीम को बर्खास्त करना शामिल होता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि राहुल इस्तीफा देंगे। क्या आप हमें बता सकते हैं कि चुनाव के बाद कांग्रेस की बैठक में क्या होता है? अब सुनील कनुगोलू को ब्लेम किया जा रहा है। सबसे पहले उन्हें कर्नाटका और तेलंगाना की जीत का श्रेय मिलना ही फ्लॉड था। दूसरा, उन लोगों के पीछे क्यों नहीं जाते जिन्होंने उसे नियुक्त किया? एब लिंकन भी आठ बार चुनाव हारे, राहुल केवल तीसरे ट्राई पे है, तीसरे प्रयास में है। रागा की, Rahul Gandhi की क्लास कास्ट संबंधी धारणाएं चाहे सही हो या गलत, ये 2014 के बाद का फिनोमेना नहीं है। उनके पास खुद उन्हें एड्रेस करने के लिए 10 साल थे। भले ही भले ही आ, हम उनके एंसेस्टर्स के एक्सटेंडेड बैगेज को त्यागने को तैयार हों। आपको क्या लगता है कि प्रियंका उनसे बेहतर प्रदर्शन करेंगी, खासकर जब भाजपा नॉन डोमिनेंट कास्ट्स और एस्पिरेशनल भारतीयों का एक सफल गठबंधन बुन रही है? क्या कन्विक्शन की कोई समस्या है? अगर हाँ, तो क्या पहले उस पर ध्यान नहीं देना चाहिए? उससे पहले क्या वे असली भी हैं? उदाहरण के लिए क्या आपको नहीं लगता कि महाराष्ट्र में गुजरात विरोधी बयानबाजी गुजरात चुनावों में वापस आएगी? इसी तरह कर्नाटका कास्ट सर्वे पर भी सभी चुप्पी साधे हुए हैं और इस समय हिमाचल प्रदेश सरकार को ऐसा नहीं लगता कि दूसरा टर्म मिलेगा।
देखिए, इनसे एग्री करता हूँ मैं, मोस्ट ऑफ ये क्या संकल्प जो कर रहे हैं सब एग्री करता हूँ।
हम्म। हम्म।
एक लार्जर लार्जर पिक्चर में कहता हूँ, मैं जैसे वही प्रियंका वाली बात हो रही थी चेहरा, वही मैं जैसे मैंने एक्सप्लेन किया है कि वो इसलिए मैं कह रहा हूँ प्रियंका गांधी कि कुछ तो नया करो।
हम्म। हम्म।
फिर वह ये पूछ रहे हैं कास्ट सेंसस के बारे में। अब कास्ट सेंसस कितने इलेक्शन में पिटेगा? नहीं है आपके लिए, काम नहीं कर रहा है तो छोड़ दो।
जी।
अब BJP को देखिए, BJP को मिड इलेक्शन में जहां लगता है कि ये इसको काम नहीं करे, मिड इलेक्शन में चेंज कर देती है। लोकसभा चुनाव में भी जो चार सौ पार, जब इनका अपना असेसमेंट हुआ कि चार सौ पार पे बैकफायर कर रहा है, आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री मोदी एकदम उसको बोलना ही छोड़ दिए थे।
हम्म।
शुरू में काफ़ी उठा, फिर छोड़ दिया कि इनका फीडबैक आया कि नहीं काम कर रहा है। यहाँ इनका फीडबैक, जैसे मैंने कहा कि महाराष्ट्र में एक डेढ़ महीना पहले आ गया कि महायुति काफ़ी आ गया, मतलब आप जो चला रहे हो जिन मुद्दों को वो नहीं चल रहा है, लेकिन फिर भी आप वही लेके चलते रहे।
जी।
तो ये जो कन्विक्शन है ना इस पार्टी का मेजर प्रॉब्लम जो है कि जैसे Rahul Gandhi ने कहा था 2013 में, एक स्टेटमेंट था कि अगर इंडिया कोई कंप्यूटर है तो Congress डिफ़ॉल्ट प्रोग्राम है। अब I am sorry, लेकिन अभी मेरा जो अपना लगता है कि शायद एक्चुअली अभी भी वही सोचते हैं, ये कन्विंस्ड हैं कि आज न कल तो Congress आएगी ही आएगी।
हम्म। हम्म।
तो मुद्दे तलाशने में क्या मुद्दे हैं, जो मुद्दे आप उठा रहे हैं काम नहीं कर रहा है, फिर भी वो ऐसे ही चलाए जा रहे हैं। इन्होंने बात की अभी जो पहला क्वेश्चन था कि अब चुनाव के बाद ये क्या सोच रहे हैं, अभी चल रहा है, मतलब अभी जैसे Congress वर्किंग कमेटी की मीटिंग हो रही है जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं इसको, और उसमें तो अभी बस मल्लिकार्जुन खड़गे का उनको ओपनिंग रिमार्क आया है, उसको देखिए it's amazing.
जी।
अब उसमें वो कह रहे हैं कि EVM से जो है सो चुनावी प्रक्रिया पे संदिग्धता आ गई है, इलेक्शन कमीशन को फेयर होना चाहिए।
हम्म।
बस नोट करते जाइए पॉइंट को। वो तो हो गया कि दूसरों को ब्लेम करने के लिए कि ठीक है, मतलब हमारी कोई गलती नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन का प्रॉब्लम है, EVM का प्रॉब्लम है। अरे जब आपको पता है कि चुनाव के पहले आप पिछड़ रहे थे, आपका अपना सर्वे कह रहा है, तो फिर अब EVM पे आगे, खैर उसकी उसकी बात छोड़िए। उसके बाद वो कह रहे हैं कि स्टेट वाले लीडर्स को हमेशा नेशनल लीडर और नेशनल इशू से जीतने का जो होता है ना कि वही जिताएंगे, ये छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
मतलब कि हम जो कह रहे थे सही कह रहे थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट लीडर्स की है। ये जो है ना कि दूसरों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करो। अरे आप क्यों नहीं कहते कि आप कहाँ कहाँ गलत गए हो? खड़गे जी खुद ही आप देखें, वो जो उन्होंने बेंगलोर में जो बयान दे दिया था उस पर गारंटी वाले पे क्वेश्चन करते हुए कि पहले अपना बजट का देख लो और फिर उसके बाद गारंटी की बात करो।
जी।
प्रधानमंत्री मोदी ने उसको बहुत बड़ा मुद्दा बना दिया। और ये जब महायुति के एक फ्रीबीज, सो कॉल फ्रीबीज को काउंटर कर, करना चाह रहे हैं कि उसे हम ज़्यादा देंगे, जो आपने अनाउंस भी किया, तो उसके पहले ही पार्टी प्रेसिडेंट जाके पब्लिकली डिक्लेयर कर देते हैं, मतलब ऐसी बातें करते हैं लगता है कि नहीं नहीं तो सही कह रहे हैं, इनको करना नहीं है।
हम्म।
तो आप उन मुद्दों को देखो ना कि आप कहाँ कहाँ गलत गए हो, आपकी सूझ नहीं चले हैं, आपकी स्ट्रैटेजी गलत रही है। बट ओवरऑल कांग्रेस का देखें तो वही जैसे कह रहा हूँ, ये जो कन्विक्शन है ना कि हम डिफॉल्ट प्रोग्राम है, जाओगे मतलब आज न कल वोटर्स को हमारे पास आना ही पड़ेगा, और इसीलिए कुछ भी करेक्टिव मेजर्स नहीं।
जी।
अब अब आज ही खड़गे जी कांग्रेस वर्किंग कमेटी में करेंगे, हमको बूथ लेवल से लेके और एआईसीसी तक हमको सारा जो है सब खड़ा करना पड़ेगा ऑर्गेनाइजेशन। ये सुनते सुनते बीस बाईस साल से तो मैं ही सुन रहा हूँ इनसे। हर एक चुनाव के बाद भाई हम संगठन को फिर से खड़ा करेंगे, फिर करेंगे, हो गया भाषण हो गया, बात खत्म हो गई, सब भूल गए, सब अपने अपने घर गए।
जी।
ये स्थिति है कांग्रेस की।
अगला सवाल डी के अनिल शुक्ला का, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे हैं आपके विचार में क्या विपक्ष सच में यही सोचती है कि उसकी हार का कारण EVM है? आपने अभी EVM की बात की, बोल रहे हैं, और अगर नहीं तो आत्मनिरीक्षण के बिना क्या विपक्ष और खासकर Rahul Gandhi केंद्र में अपनी सरकार बनाने में सक्षम हो पाएंगे?
इसका मैंने लार्जली क्वेश्चन का आंसर दे ही दिया, पर लार्जली जो कहें कि क्या ये सही में सोचती है, नहीं।
जी जी। हम्म।
कांग्रेस के जो लोग हैं उनकी मेजॉरिटी कन्विंस नहीं है इससे, मतलब मेजॉरिटी काफ़ी ज़्यादा लोग जिससे बात करो आप, मतलब मुझे एक आध, अगर दस लोग हैं तो एक आध दो लोग शायद उसको समर्थन करेंगे, नहीं तो इंटरनल जानते हैं ऐसा है नहीं, लेकिन उनको बात कर दी इसलिए EVM की पड़ रही है क्योंकि अदरवाइज वो अपना फेलियर कैसे जस्टिफाई करें।
हम्म। जी।
और आत्मनिरीक्षण की ये बात करें, आत्मनिरीक्षण करेंगे तो आपने क्या एक्शन लिया, आप दूसरों को क्या हटाएंगे फेलियर पे, कि अगर स्टेट लीडरशिप पे क्या एक्शन लेंगे, क्योंकि जब आप लीड कर रहे हैं कैंपेन को, आप हारे हैं तो आपने क्या किया अपने बारे में, आपके जो लोग आपके इलेक्शन प्रक्रिया में इन्वॉल्व है, जिन्होंने कैंपेन स्ट्रेटेजी बनाई, जो लीड कर रहे हैं वहाँ पर जाके, उन पे आपने क्या एक्शन लिया?
जी।
अभी तक आज तक कभी कोई एक्शन नहीं हुआ, क्योंकि सबसे पहला लोग क्वेश्चन करेंगे आपने क्या किया, मतलब हाईकमांड ने क्या किया। उससे बचने के लिए अब तरह तरह की चीज़ों पे अब बात बात किए जा रहे हैं, और ज़्यादातर कांग्रेस को लोग कन्विंस नहीं है इससे।
जी। अगला सवाल संचित सुमन का है, पूछ रहे हैं जब लोकसभा चुनाव परिणाम आए तो हमें उम्मीद थी कि एक मजबूत विपक्ष होगा जो सरकार के दुस्साहस पर लगाम लगाएगा, लेकिन ये विचार हर राज्य और उपचुनावों के साथ फेड होता जा रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे कांग्रेस पार्टी विपक्ष की ड्यूटीज को गंभीरता से नहीं ले रही है। क्या आपको लगता है कि ये हमारे लोकतंत्र के हित में नहीं है?
सही बात है, हमें एक स्ट्रांग अपोजिशन चाहिए, स्ट्रांग अपोजिशन चाहिए, और कांग्रेस एक्चुअली सीरियसली नहीं उभरने की कोशिश कर रही है। अभी भी देखें पार्लियामेंट सेशन चल रहा है, डेली डिसरप्शन चल रहा है, आप आते हैं डिस्टर्ब करते हैं चले जाते हैं, कभी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए छोड़ दिया।
अब आपके अपने एलाइज आपसे कन्विंस नहीं है। अभी अब तृणमूल Congress वो कह रही है कि आप जो अडानी को लेके आप डिस्टर्ब कर रहे हो पार्लियामेंट को, हम उससे सहमत नहीं है, हमको डिस्कशन करना है।
हम्म।
और ज़्यादातर इंडिया अलायंस में भी देखें तो ज़्यादातर लोग इसी व्यू के हैं कि डिस्कस करो चीज़ों को लाओ, बिकॉज मॉर्निंग में आके डिस्टर्ब करके चले गए, आपको बदले में क्या मिल रहा है। ये अपोजिशन का केवल यही रोल है। कितना सीरियसली ले रहे हैं और किन मुद्दों पे आप घेर पा रहे हैं सरकार को। ये अदानी अदानी पे तो कितने पार्लियामेंट सेशंस वॉश आउट हो गए, आप उसका आपको देख रहे हैं कि इम्पैक्ट नहीं हो रहा उस पर करके जनता में, इलेक्शन अब नहीं जीत पा रहे हैं।
जी। हम्म।
कास्ट सेंसस पे डिमांड करते करते कितना कुछ आपने कहते नहीं हो रहा है इम्पैक्ट। तो इसका मतलब है कि जो जनता को जो मुद्दे जो अपील करते हैं, आप उन मुद्दों को नहीं उठा रहे हैं, आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं। मतलब सीधे कह देना अनएम्प्लॉयमेंट है, इन्फ्लेशन है, ये है वो है, सरकार फेल करेगी, वो ऐसे नहीं होता केवल कि एक ट्वीट कर दिया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, कहीं पे बयान दे दिया, हो गया मामला ख़त्म।
जी।
आप आओ, अगर आप आप सीरियस हो कि मुद्दे हैं तो आप रोड पे आओ, रोड पे आके आप करो एजिटेशन, वो आप नहीं कर सकते। तो ये मेजर खामियां है विपक्ष को, जो कि वो फाइटिंग, एक एक विल टू फाइट जो होता है ना, वो नहीं देख रहे।
जी।
सब वेट कर रहे हैं कि आज न कल मोदी जी ट्राई करेंगे, फिर उसके बाद BJP में झगड़ा होगा कुछ उनके सक्सेशन को लेके, फिर जनता भी पूरा मतलब निराश होकर फिर हमारे ही पास आएगी, जाएगी कहाँ।
<laughs> जी।
उसे कि इमरजेंसी के बाद चुनाव हुए, मतलब जनता पार्टी आ गई, फिर से इंदिरा गांधी वापस आ गई।
हम्म।
इनको बस यही लगता है कि ऐसे ही आ जाएंगे, कुछ करने की जरूरत नहीं है।
हम्म। देखिए, अगला सवाल सत्य प्रज्ञान दास का है। पूछ रहे हैं कि Congress को अगला बड़ा चुनाव Assam का सामना करना पड़ेगा। Assam में Congress की क्या स्थिति है? क्या Assam Congress हिमंता को चुनौती दे पाएगी? 2024 में गौरव गोगोई के चुनाव ने कैडर को एनर्जाइज कर दिया।
देखिए, अभी असेंबली बाई इलेक्शन हुआ है पांच सीट पे, उसका जो रिजल्ट है, मतलब एनडीए सारा का सारा ले गई।
जी। हम्म।
तो ये आपको दिखाता है Congress की क्या स्थिति है वहाँ पे। मतलब वो एक सामगुड़ी एक वहाँ असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी है जो माइनॉरिटी मुस्लिम डोमिनेटेड है, वो भी Congress हार गई है।
हम्म।
अब अच्छा, उस सीट पे 93 के बाद BJP कभी जीती ही नहीं थी, 2001 से Congress के पास था कॉन्स्टिट्यूंसी, वो अब हार गए बाई इलेक्शन में जाके। आपको स्थिति बताती है। गौरव गोगोई की बात करें, ठीक है, गौरव गोगोई का जो अभी मतलब लोकसभा में गौरव गोगोई ने काफ़ी फाइट किया, मतलब वहाँ पे तो देखिए हिमंता बिस्वा शर्मा और पूरा उनका कैबिनेट जाके बैठ गया था लोकसभा इलेक्शन में जोरहाट में, गौरव गोगोई उसमें जीत के आए।
हम्म।
तो एक पोटेंशियल है, उनकी एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ रही है, आप देख रहे हो। तो आप गौरव गोगोई को कैसे प्रमोट कर रहे हैं? अगर अगर वो लग रहा है कि एक्सेप्टेबल फेस हो रहे हैं तो आप प्रमोट करेंगे ना। अब वो वेट कर रहे हैं कि भाई हमें स्टेट Congress प्रेसिडेंट बना के भेज दो, मेरे हाथ में पार्टी का चार्ज, ये भी आप नहीं दे रहे हो।
जी।
तो जहां प्रॉमिस दिखा उस पर भी आप कुछ नहीं कर रहे हो।
असेंबली बाई इलेक्शन फिर वही उदाहरण है कि कुछ करना नहीं तो बैठे बैठे आप हारते ही चले जाएंगे।
देखिए, अगला सवाल नवनीत का है, पूछ रहे हैं कि Prashant Kishore के बाईपोल परफॉर्मेंस के बारे में आपका क्या कहना है? क्या वो नेक्स्ट ईयर बिहार में किंग मेकर बन सकते हैं? पीके के अलावा ऐसे कौन से चार पांच नेता है आज जो आपके आपको लगता है बीस साल बाद नेशनल Politics में रेलेवेंट होंगे?
देखिए, बीस साल बाद की Politics की मैं बात नहीं कर सकता है ना।
जी।
पीके का बिहार परफॉर्मेंस पे हमने लास्ट एपिसोड में बात किया था कि बात हुई, देखिए बिहार में एक थर्ड ऑल्टरनेटिव का स्पेस है।
जी जी। हम्म। हम्म।
एक तो आरजेडी के अराउंड पूरा है, एक पूरा एनडीए हो गया है। अगर ऐसे हुआ तो एक उसके Politics में एक स्पेस है Prashant Kishore टाइप की Politics के लिए। अभी हो सकता है असेंबली बाईपोल में उनको सक्सेस सक्सेस नहीं मिला हो, मतलब उनके सारे कैंडिडेट थर्ड या फोर्थ आए, लेकिन इन्होंने शुरू ही की है पार्टी। जैसे पिछले में भी कहा पार्टी शुरू हुई, एक महीना पुरानी पार्टी है, और जहाँ चुनाव हुआ वहाँ उन्होंने पदयात्रा और भी नहीं की थी, तो इनके लिए भी एक्सपेरिमेंट था।
हम्म।
तो इस बाई इलेक्शन पे मेरे मेरे ख्याल से Prashant Kishore को जज नहीं करना चाहिए। हाँ, अगले साल के चुनाव तक किंग मेकर बन पाएंगे मुश्किल है कहना, बट जैसे उन्होंने काम किए हैं पिछले साल डेढ़ साल में वहाँ पे बिहार में, हो सकता है, मतलब कुछ भी रूल आउट नहीं कर सकते हैं आप।
जी। अगला सवाल रवि जयकुमार का है, पूछ रहे अगले फुल टाइम भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष पर क्या अपडेट है? लोकसभा चुनाव के बाद इस पर काफ़ी अटकलें लगाई गई और साथ ही भाजपा में शाह वर्सेस योगी कैंप्स और शाह वर्सेस फडणवीस आदि के बीच उत्तराधिकार की लड़ाई पर आंतरिक मतभेद भी बताए गए। हरियाणा और महाराष्ट्र चुनावों के साथ साथ यूपी बाईपोल में जीत का BJP की इंटर पार्टी डायनामिक्स के लिए क्या मतलब है?
देखिए, उसका मेंबरशिप ड्राइविंग का ख़त्म हो चुका है। अब अगले महीने से इनका फिर ऑर्गेनाइजेशनल इलेक्शन शुरू होगा, जैसे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, स्टेट प्रेसिडेंट, इस सबको चुनाव होना होगा।
हम्म। हम्म।
तो अब अगला जनवरी फरवरी तक आपको फिर प्रेसिडेंट का सिलेक्शन या इलेक्शन या सिलेक्शन जो भी कहें वो होने वाले जनवरी फरवरी तक।
हम्म।
दूसरा, इंटरनल डायनामिक्स की बात करें, अभी जैसे लगता है BJP का CM होने जा रहा है महाराष्ट्र में, और शायद जब तक वो वीडियो वो देख रहे होंगे शायद एक डिसीजन हो भी गया हो, लेकिन अभी जो जैसा लगता है Devendra Fadanvid को लाना ही पड़ेगा, उसको डिनाई नहीं कर सकते आप।
जी।
अब ये भी बात सच है, इंटरनल डायनेमिक्स की बात करें तो हाईकमांड का या अमित शाह की बात करें तो अमित शाह या योगी हो या Devendra Fadanvid हो, ये बहुत ही अच्छे दोस्त नहीं है, मतलब कोई पैल्स नहीं है ये लोग, या कोई फडणवीस योगी आदित्यनाथ मतलब कोई फैन नहीं है अमित शाह के, इतना हम कह सकते हैं।
हम्म।
तो डायनेमिक्स समझिए कि अब एक हाईकमांड यहाँ पे है और देश के सबसे बड़े राज्य का CM, सेकंड स्टेट जो अड़तालीस लोकसभा सीट जहाँ से आती है, पहले यूपी में अस्सी, अड़तालीस वहाँ से, वहाँ के भी CM, वो अगर सेंट्रल लीडरशिप के बहुत बड़े फैन नहीं है, बहुत दोस्त नहीं है, तो सोच सकते हैं इंटरनल डायनामिक्स कैसा होगा उसके बाद और कैसे आगे बात जाएगी।
जी।
अगला सवाल विशाल कुमार यादव का, हमारे मेंबर हैं, बोल रहे सेबी का काम क्या आम निवेशकों के अधिकारों की रक्षा करना नहीं है? बाकी चीज़ों पर जांच की आवश्यकता है, लेकिन अडानी की कंपनियों के खिलाफ एफबीआई जांच कर रही है, ये छुपाना क्या निवेशकों से धोखाबाजी नहीं है?
देखिए, इसमें हमारे कॉलीग शरद राघवन ने एक इस पर एक अच्छी स्टोरी की थी इंडाइटमेंट के बाद।
धोखेबाजी। जी। हम्म।
अब इंडाइटमेंट में जैसे क्लियरली लिखा है कि वायलेशन है, मतलब सेबी रेगुलेशंस का जो होता है कि जैसे अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को रेगुलेट करने के लिए या उसका डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट जो होता है, उसमें जहाँ यूएस इंडाइटमेंट पर जाते हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस किए गए हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे उसमें है कि इनको एक साल पहले ही आ, सब कुछ मिल गया, सर्च वारंट हो गया था, इसमें सागर अडानी का जो है सो, तो वहाँ भी उनका सर्च वारंट सर्व हुए थे, सपीना आ गया था ग्रैंड जूरी का।
हम्म।
इसके बाद भी इन्होंने इंडियन स्टॉक एक्सचेंज एक्सचेंजेस को अभी मार्च 2024 में एक साल के बाद भी जाकर उन्होंने अपनी फाइलिंग में कहा कि ऐसा हमारे एक रिपोर्ट ब्लूमबर्ग में आई थी कि अडानी उनकी कंपनी जो है सो ब्राइबरी वाले केस में अंडर इन्वेस्टिगेशन है यूएस में।
हम्म। हम्म।
इन्होंने एक्स्ट्रा स्टॉक एक्सचेंज में उस पर जो है अपनी फाइलिंग की, उसमें कहा कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हमें ऐसा कोई नोटिस नहीं मिला है, कोई चल रहा है इन्वेस्टिगेशन किसी थर्ड पार्टी के साथ चल रहा है जिससे हमारा लेना देना नहीं है। मतलब बहुत ही अगर इंडाइटमेंट पे जो उन्होंने डॉक्यूमेंट पे जो कहा है यूएस अथॉरिटीज है, अगर वो सही है और इन्होंने स्टॉक एक्सचेंजेस को यहाँ पे सही इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, जो कि कई एक्सपर्ट्स जो शरद ने बात की, सही एक्सपर्ट्स ने कहा कि नहीं ये फाइलिंग में इन्होंने जैसे कहा है ये देखने वाली चीज़ है, सेबी को इसको देखना चाहिए इसके अंदर मतलब।
हम्म। जी।
लेकिन इंटरेस्टिंग यह है कि सेबी ने आज तक एक ऑन द रिकॉर्ड इस पर कुछ नहीं बोला है। अगर चलिए एलिगेशन है मान लिया, मतलब यूएस में भी है, यहाँ भी, अभी पहले भी इस पर हमेशा बात रही, इंडाइटमेंट है, ये कन्विक्शन नहीं है, चार्जेस लगे हैं, तो ऐसा नहीं है कि जो चार्ज लगे हैं सच ही हो, ट्रायल के बाद हो सकता है उसमें कुछ नहीं निकले, लेकिन वो भी अगर हुआ हो, चार्ज ये है कि आपने यहाँ के स्टॉक एक्सचेंजेस को भी आपने मिसलीड किया है, अपने इन्वेस्टर्स को मिसलीड किया, चार्जेस में कह रहा हूँ, तो सेबी को इसको देखना चाहिए।
जी।
लेकिन उसमें आप ऑफ रिकॉर्ड पढ़ते होंगे, मतलब SEBI sources said we are looking into it. SEBI की तरफ से अभी एक बार ऑन रिकॉर्ड एक बार नहीं आया है कि उनका स्टैंड क्या है। तो ये सेबी का ये अप्रोच जो है ये थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है।
जी। अगला सवाल डीके नवीन शंकर का हमारे मेंबर हैं, बोल रहे वक्फ बिलों में देरी का कारण क्या है? क्या BJP गठबंधन की राजनीति एक कारण हो सकती है? और बांग्लादेश में माइनॉरिटीज़ पर हमले रोकने के लिए भारत के पास क्या विकल्प है? क्या किसी वायबल उपाय पर चर्चा की जा रही है?
देखिए, वक्फ वाले पे तो हुआ है, आपने अभी देखा होगा जेपीसी वक्फ पे थी, उनको एक फर्दर एक्सटेंड एक्सटेंड कर गया टेन्योर बजट सेशन के लिए, और उसमें है मतलब एनडीए पार्टनर्स के कुछ इशूज़ हैं, उन्होंने हालांकि सपोर्ट किया है, लेकिन इशूज़ हैं कि उनको फर्दर कंसल्टेशन होना चाहिए।
हम्म।
मतलब पहले भी जब डिमांड हो रहा था जेपीसी में भेजने के लिए, तभी आपको याद हो टीडीपी और ने कहा था कि नहीं सब कुछ कंसल्टेशन के बाद होना चाहिए। इसके बाद भी आप देखेंगे कि चंद्रबाबू नायडू से कई मुस्लिम डेलीगेशन मिलने गए, इनकी अपनी पार्टी के मुस्लिम लीडर्स ऑन रिकॉर्ड है, कह रहे हैं कि नहीं, नहीं आपको सीधे इसके लिए बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप माइनॉरिटी को थोड़ा प्रोटेक्ट कीजिए।
हम्म।
तो टीडीपी को थोड़ा सा इशू है और इसीलिए वो नहीं चाहेगी ऐसा हो कि ज़बरदस्ती में जो कर दिया गया बिना कंसल्टेशन के। क्योंकि आंध्रा में करीब दस परसेंट करीब मुस्लिम पॉपुलेशन है, चंद्रबाबू नायडू को उनसे वोट मिलता है, वो नहीं चाहे कि उसको नाराज़ करे कि हमने कुछ ऐसा सपोर्ट कर दिया जो कि ज़बरदस्ती स्टीम रोल कर दिया गया बिना कंसल्टेशन या बिना डिस्कशन के।
जी।
तो इसीलिए थोड़ा सा वो डिले हुआ है कि इसमें लगे कि मतलब कंसल्टेशन डेलिब्रेशन पूरा इसके साथ हो रहा है।
हम्म।
दूसरा ऑफ कोर्स देखिए, जो अब नया डेडलाइन जो जेपीसी के लिए रिपोर्ट देने का है वो है कि बजट सेशन, अगला बजट सेशन के अंत तक। उस समय भी इंटरेस्टिंग हुआ बिकॉज वो दिल्ली इलेक्शन का टाइम होगा। अब दिल्ली इलेक्शन हो और जेपीसी वक्फ बोर्ड पे, वक्फ बिल पे अपना रिपोर्ट पेश करे, फिर अपोजिशन हल्ला कर रहे हैं, तो BJP को शायद उससे कुछ आशा हो सकती है कि उससे भी कुछ सपोर्ट मिले।
जी। अगला सवाल डीके कार्तिक का हमारे मेंबर है, बोले 2009 में पार्टी नंबर वन से लेकर महज 10 साल पुरानी जनसेना पार्टी से भी पीछे हो जाना, क्या आंध्र प्रदेश में कांग्रेस के लिए कोई उम्मीद है या वे उम्मीद खो चुके हैं?
देखिए, उम्मीद खो चुके थे वो बहुत क्लियर है। और पिछले इलेक्शन की भी बात करें तो कांग्रेस को क्या मिला पिछले विधानसभा इलेक्शन में मेरे ख्याल से दो परसेंट से कम ही है, one point seven, one point eight percent इनका वोट शेयर है, एक भी सीट नहीं मिला है।
हम्म।
और दूसरी तरफ अपोजिशन को भी देखें तो ये कांग्रेस का वो, वोट कहाँ पे है, वो है जगन मोहन रेड्डी के पास, और कुछ गया होगा मतलब बाकी पार्टियों में। जगन मोहन रेड्डी हार गए होंगे, वो डेसिमेटेड होंगे, लेकिन फिर भी उनका, उनकी पार्टी का आप लोकसभा और असेंबली दोनों में देखें करीब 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 फोर्टी परसेंट वोट अभी अभी भी उनको आ रहा है। तो ये नहीं है कि जगन का वोट बैंक जगन मोहन उसकी पार्टी को छोड़ के कांग्रेस की तरफ आ रहा है तो अभी भी स्ट्रांग वही है।
जी।
तो कांग्रेस कहाँ किधर से वोट मिल रहा है कहीं नहीं दिख रहा है कि कांग्रेस का वोट बैंक कहाँ से आएगा वापस।
देखिए दो और सवाल लूँगी। अर्जुन मलिक का सवाल आ रहा है, मैं जानता हूँ कि थोड़ी देर हो चुकी है इसमें, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप सीजेआई डीवाई Chandrachud के चीफ जस्टिस के टेन्योर को कैसे एनालाइज करेंगे? अर्जुन, इस पे हमारे editor in chief shekhar Gupta ने एक वीडियो किया हुआ है, सीटीसी किया हुआ है, उसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे। आज का आखिरी सवाल देखिए उदित पांडे का आ रहा है, बोल रहे मीडिया में स्टेम यानी कि साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मेडिसिन को बढ़ावा देने के लिए क्या किया जा सकता है? स्टेम में छात्रों की बढ़ती संख्या के बावजूद सामान्य सार्वजनिक चर्चा में ह्यूमैनिटीज़ जैसे लॉ, हिस्ट्री, Politics एक्सेट्रा और आर्ट्स एंड लिटरेचर जैसे sports, cinema, music, comedy etcetera ने डिसप्रोपोर्शनेटली ज़्यादा ज़्यादा स्पेस ले लिया है। इससे एक समस्या पैदा होती है कि लोग साइंस भले ही लें, उनका झुकाव नॉन साइंसेस की ओर ही रहता है।
देखिए, साइंस के हैं, अब ये कह सकते हैं स्टेम के लोग ज़्यादा, देखिए वो एक इंडस्ट्री स्पेसिफिक उनका स्पेशलाइजेशन होता है, टेक्निकल नो how उनके पास हो जाता है। तो स्टेम जो चूज़ करते हैं यूजुअली उनका फर्स्ट प्रेफरेंस जर्नलिज्म कभी नहीं रहता।
हम्म।
और जर्नलिज्म इतना ल्यूक्रेटिव भी नहीं है कि जो उनको जो मिल रहा है, आप इंजीनियरिंग कर रहे हो, मेडिसिन कर रहे हो, आपका जो करियर है जर्नलिज्म वो उस तरह से ल्यूक्रेटिव करियर उसे माना नहीं जाता है। जो लोग उधर जाते हैं उनका मोस्टली एक वो अप्रोच होता है कि करियर में काफ़ी आगे जाना है।
जी।
अब उनकी स्टार्टिंग सैलरी, हमारी स्टार्टिंग सैलरी फिर बात ही नहीं होगी ना फिर तो उनके एक्सपेक्टेशंस अपने लाइफ से अलग होते हैं, हमारे अलग होते हैं। लेकिन हाँ, उनमें से जो जाना चाहते हैं जर्नलिज्म में, अब उसमें कोई ऐसा नहीं, देखिए जर्नलिज्म अब ह्यूमैनिटीज भी पढ़ेंगे, आपको बेसिकली क्या चाहिए होता है एक जर्नलिस्ट को, एक एटीट्यूड और एप्टीट्यूड।
जी। हाँ। हम्म। हम्म।
एप्टीट्यूड में जनरली आपको एक एनालिटिकल एबिलिटी चाहिए, क्रिटिकल थिंकिंग चाहिए, आपको क्रिएटिव होना चाहिए, एक कॉन्टेक्स्ट समझना, जैसे आपको जनरली एक सोसाइटी मतलब Politics, इकोनॉमी, इसका एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। तो आप जिस डिसिप्लिन से भी पढ़ के निकलोगे, एक डिसिप्लिन हमेशा काफ़ी नहीं होता सब कुछ कवर करने के लिए, आपको डिसिप्लिन के बियॉन्ड जाके उसको चीज़ों को समझना होगा, पढ़ना होगा, जो कि ह्यूमैनिटीज नहीं, अब कोई फिजिक्स का पोस्ट ग्रेजुएट भी या मतलब मैथमेटिक्स का, वो भी वही सेम चीज़ कर सकते हैं।
जी।
अब मैं अपना जैसे बता दूं, हमारा मेरा ऐसे एक्सपीरियंस रहा है, मेरे last three editors in chief सारे साइंस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं।
हम्म।
अभी हमारे shekhar gupta हमारे एडिटर इन चीफ है, वो भी साइंस बैकग्राउंड के हैं।
जी। हम्म।
इसके पहले जो मेरे दो एडिटर्स इन चीफ थे वो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं। तो पिछले करीब करीब मैं अठारह उन्नीस साल से वही स्टेम बैकग्राउंड स्टेम बैकग्राउंड के बॉसेज के साथ ही मैंने काम किया है।
जी।
तो ऐसा नहीं कि आप, आप कहीं भी जा सकते हो, डिपेंड करता है कि आप किस अप्रोच से आप चूज कर रहे हैं।
चलिए, इसी बात पे हमारा आज का एपिसोड यही ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आपको एपिसोड पसंद आया होगा। हमसे जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।